नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। haryana के अंदर अब चुनाव शुरू हो गया है। haryana के अंदर चुनावी नगाड़ा बज गया है और 1 अक्टूबर को अब haryana में मतदान होगा। यानी कि haryana के लोग 1 अक्टूबर को अपने वोट के अधिकार से तय करेंगे कि haryana में अगली सरकार किसकी, haryana में अगला नेतृत्व कौन और haryana का अगला राजा कौन। राजा मायने तो आज लोकतंत्र के अंदर भले ही राजा नहीं होते, जिसको संज्ञा दी गई मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, विधायक, सांसद, इन सब की, लेकिन जो पुरानी व्यवस्था थी उससे देख लें और या फिर जो आज का जो दौर चल रहा है उसमें भी देख लें, विधायक हो या सांसद हो या मुख्यमंत्री हो, प्रधानमंत्री हो, इन सबको राजा की कैटेगरी में रखा जाता है। और राजा की कैटेगरी यूं नहीं कि ये राजा हो गए यानी कि सम्राट हो गए, ऐसा नहीं। जिनके पास राइट्स होते हैं, जिनको अधिकार दिए जाते हैं, जिनको जनता चुनती है। हालांकि एक दौर वो था कि जब राजा गर्भ से पैदा होते थे, लेकिन आज का दौर ये है कि राजा जनता बनाती है। तो लोकतंत्र के इस महापर्व के अंदर जो haryana का होना है और 1 अक्टूबर को, इसके लिए तमाम राजनीतिक दल, तमाम नेता अब अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं। अगर मैं आपसे बात करूं भारतीय जनता पार्टी की, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे बीजेपी के एक उस एजेंडे को लेकर हूं जिसे कि वो हमेशा से आगे बढ़ाती रही है। भारतीय जनता पार्टी का एक एजेंडा रहा है, चाहे वो चुनाव कहीं का भी कभी भी हो, भाजपा के तमाम नेता, प्रधानमंत्री से लेकर के और छोटे नेता तक, कार्यकर्ता तक, सभी लोग विपक्षी नेताओं पर, विपक्षी राजनीतिक दलों पर, खासकर क्षेत्रीय पार्टियों पर आरोप लगाते रहे हैं परिवारवादी होने का। लेकिन ये चुनाव ऐसा है दोस्तों 2024 का haryana के अंदर, जिसमें कि राजनीतिक गलियारे में एक चर्चा है कि क्या भारतीय जनता पार्टी अब इस परिवारवाद के सिद्धांत से मुंह मोड़ रही है। एक चर्चा है कि क्या भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव के अंदर जो परिवारवाद का विरोध करने का जो उनका सिद्धांत रहा है, अब की बार उससे कहीं कुछ समझौता कर सकती है और नेताओं के बेटों को एडजस्ट किया जा सकता है। कौन से राजनेता के बेटे एडजस्ट होंगे, क्योंकि अगर आप माने तो haryana के अंदर भारतीय जनता पार्टी के 5 में से 4 सांसद ऐसे हैं कि जो अपने संतानों को, अपने परिवार के लोगों को एडजस्ट करना चाहते हैं। मात्र एक मनोहर लाल खट्टर हैं, मनोहर लाल जी हैं, जिनका, क्योंकि उनका कोई परिवार नहीं, उनका परिवार वो खुद ही कहा करते हैं कि पूरा haryana परिवार है, उनका विवाह हुआ नहीं और विवाह वाली बात तो उन्होंने खूब हंसी ठहाके के बीच राज्यसभा में कही थी। तो मनोहर लाल को छोड़ करके बाकी जो 4 सांसद हैं, Rao Inderjit Singh अपनी बेटी के लिए टिकट चाहते हैं, Arti Rao के लिए। कृष्णपाल गुर्जर जो केंद्र सरकार में वजीर हैं अब भी, वो अपने बेटे देवेंद्र चौधरी के लिए टिकट चाहते हैं। भिवानी के सांसद चौधरी धर्मवीर अपने बेटे मोहित के लिए टिकट चाहते हैं। तो नवीन जिंदल जो कुरुक्षेत्र के सांसद हैं वो अपनी माताजी के लिए या परिवार के लिए टिकट चाहते हैं विधानसभा का। इस लिहाज से मैं कह रहा हूं कि जो परिवारवाद वाला सिद्धांत है, अब की बार वो कहीं दम तोड़ता दिखेगा। और आप माने तो इनमें से कई नेताओं के परिजन चारों के हों या कई नेताओं के परिजन आपको चुनाव मैदान में दिखेंगे। मेरी भाजपा के एक बड़े पदाधिकारी से पिछले दिनों एक बात हो रही थी, तो उनमें से बात निकल करके आई वो ये थी कि औरों का तो पता नहीं, लेकिन Rao Inderjit Singh उनकी बेटी का टिकट तय है। बात ये चली कि Rao Inderjit Singh की बेटी के लिए भारतीय जनता पार्टी में लगभग ये सहमति है कि उनके बेटी को टिकट अब की बार दिया जाए। पिछले कई दिनों से आपने सुना होगा Arti Rao खुद कहती रही हैं लगातार कि अगर उनको टिकट नहीं मिला तो भी चुनाव लड़ेंगी, और Rao Inderjit Singh भी कहते रहे हैं कि आरती का राइट बनता है, 2014 से बनता है, 2019 में भी था, और अब की बार तो वो टिकट के लिए पूरी उनकी पैरवी है। तो आप मान करके चलें कि पहला नाम तो Rao Inderjit Singh का लगभग तय माना जाता है कि जिनको टिकट होगा। दूसरा लोग कहते हैं नवीन जिंदल जी के बारे में, तो नवीन जिंदल की चर्चा करूंगा आपसे कल अगले वीडियो में। इस वीडियो में बात Rao Inderjit Singh की कि जिनकी बेटी के लिए ये बात चलने लगी है भाजपा के राजनीतिक सूत्रों के अंदर भी, भाजपा के जो बड़े नेता हैं उनमें भी, और जो राजनीतिक समझ रखते हैं वो लोग भी कह रहे हैं कि ऐसा हो सकता है, संभव है। उस स्थिति में बात यह आ जाती है कि Rao Inderjit Singh की शूटर बिटिया यानी कि Arti Rao के लिए फिर विधानसभा सीट कौन सी होगी। पिछले कई दिनों से कई बातें चर्चाओं में है। चर्चाओं में बादशाहपुर भी है, जहां पर कि Rao Inderjit Singh को एक लाख से ज्यादा वोटों की लीड मिली लोकसभा चुनाव में। चर्चाओं के अंदर रेवाड़ी भी है, जहां पर Rao Inderjit Singh चुनाव जीते और पिछला विधानसभा चुनाव जहां से राव साहब के विरोधी जीत गए थे, कप्तान अजय यादव के बेटे चिरंजीव राव एमएलए बने थे कांग्रेस के। चर्चाओं में अब आप अगर आप कहें तो फिर नारनौल भी है। चुनाव में अटेली कनीना, कनीना पहले विधानसभा सीट हुआ करता, अटेली मंडी उसका नाम है, वो भी है। अब इनमें से कौन सी सीट ऐसी सेफ हो सकती है जिस पर कि Rao Inderjit Singh सोचें कि उनकी बेटी को चुनाव लड़ाने दिया जाए, चुनाव लड़वा दिया जाए और वहां की टिकट के लिए वो पैरवी करें। इन चार विधानसभाओं में से जो मैंने आपको नाम बताए, बादशाहपुर, रेवाड़ी, अटेली, कनीना और चौथी नारनौल, इनमें से हालांकि चर्चा कोसली की भी है, लेकिन मैं आपसे चर्चा कर रहा हूं इस इन इसके अंदर जो गुरुग्राम लोकसभा के अंदर विधानसभा सीट थी, मैं आपसे उनकी बात कर रहा हूं। और इसके अंदर आप सबसे पहले माने तो फिर हालांकि अटेली कनीना जो है वो महेंद्रगढ़ में आती है, लेकिन आप मान करके चलें कि मैं इन चार विधानसभा सीटों पर आपसे चर्चा में हूं।
बादशाहपुर विधानसभा सीट जहां से rao inderjit singh बड़े अंतर से चुनाव जीते, 2019 के चुनाव में वहां से चुनाव जीत गए थे राकेश दौलताबाद, इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ते हुए। राव नरवीर सिंह 2014 में वहां से चुनाव जीते थे भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के तौर पर, और 2009 में वहां से स्वर्गीय राव धर्मपाल चुनाव जीते थे कांग्रेस कैंडिडेट के तौर पर। इस विधानसभा सीट पर यानी कि बादशाहपुर विधानसभा सीट पर 2019 में भी राव नरवीर सिंह का हक था, दावा था, लेकिन rao inderjit singh के विरोध के चलते वो टिकट कटी और टिकट मिल गई मनीष यादव को बीजेपी का। बीजेपी के टिकट पर मनीष यादव चुनाव हार गए और राकेश दौलताबाद इंडिपेंडेंट चुनाव जीत गए। राजनीतिक चर्चाएं कहती हैं कि उस चुनाव में यानी कि जो चुनाव राकेश दौलताबाद जीते, स्वर्गीय राकेश दौलताबाद, राकेश दौलताबाद जी को राव नरवीर सिंह का भी समर्थन था और बताते हैं राकेश दौलताबाद को मुकेश शर्मा का समर्थन भी था। मुकेश शर्मा यहां से चुनाव लड़े थे 2014 में इंडिपेंडेंट, लगभग तीस-बत्तीस हजार के आसपास वोट उन्होंने भी लिए थे और सभी लोगों ने उस चुनाव में राकेश दौलताबाद की मदद की और मनीष यादव उस चुनाव को हारे। अब जब अगर बात 2024 की आ रही है तो बादशाहपुर क्या arti rao के लिए सुरक्षित सीट है? तो फिर आप उसे आपको मैं चार मायनों में बताता हूं। सबसे पहले तो बादशाहपुर विधानसभा सीट पर जवाहर यादव दावेदारी कर रहे हैं, वो मनोहर लाल के बहुत नज़दीकियों में शामिल हैं। दूसरी दावेदारी यहां पर कर रहे हैं मनीष यादव। मनीष यादव पिछला चुनाव यहां से हारे थे, अब की बार फिर उनकी टिकट की उम्मीद उनको भी है कि मुझे बात बन जाए। तीसरी दावेदारी कर रहे हैं यहां पर राव नरवीर सिंह, अब की बार उनके खूब जोर शोर से प्रचार जारी है और एक नाम arti rao का हुआ। अगर जवाहर यादव को टिकट नहीं मिलता तो फिर आप मान लें जवाहर यादव बीजेपी में रहेंगे, पार्टी छोड़ेंगे नहीं। अगर मनीष यादव को टिकट नहीं मिलता तो आप मनीष यादव के बारे में भी कह सकते हैं कि लगभग वो पार्टी में ही रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं। लेकिन इन दोनों नेताओं के साथ में राव साहब का 36 का आंकड़ा जरूर रहेगा अगर rao inderjit singh की बेटी को टिकट मिलता है तो। और अब प्रमुख नाम यहां से राव नरवीर सिंह का। राव नरवीर सिंह का ऐलान है कि वो चुनाव लड़ने जा रहे हैं, पिछली बार नहीं लड़े थे और ऐसा लगता है कि उनको भारतीय जनता पार्टी से कंसीडर किया नहीं जाएगा। और मैंने एक वीडियो आपके साथ पिछले दिनों शेयर किया था कि क्या राव नरवीर सिंह कांग्रेस में जा सकते हैं। तो अब ये राजनीतिक चर्चाओं में ये खबर बड़ी पुष्ट हो रही है कि राव नरवीर सिंह कांग्रेस में भी जा सकते हैं और वो कांग्रेस से कैंडिडेट हो सकते हैं। और चर्चा ये है कि अगर राव नरवीर सिंह कांग्रेस में जाते हैं तो फिर एक बहुत वजनदार और बहुत मजबूत कैंडिडेट होंगे। और इस स्थिति में क्योंकि ये तीनों नाम जो मैंने आपको बताए और चौथा arti rao का, इन सब में 36 का आंकड़ा है और मैं समझता हूं कि rao inderjit नहीं चाहेंगे कि उनकी बेटी, शूटर बेटी जो पहला चुनाव पर निशाना लगाए वो निशाना चूक ना जाए कहीं।
इसलिए rao inderjit singh, मैं तो ये समझता हूं और जो राजनीतिक पंडित भी कह रहे हैं वो ये समझा जाता है कि बादशाहपुर पर rao inderjit singh शायद नज़र सीधी ना रखें, उनका रहे कि कुछ और देखा जाए। अगर अगली बात करूं तो रेवाड़ी विधानसभा सीट आती है। रेवाड़ी विधानसभा भी लोकसभा में है, गुरुग्राम लोकसभा में। इस रेवाड़ी विधानसभा सीट से 2014 और 2019 दोनों चुनावों में टिकट चाहते थे rao inderjit singh अपनी बेटी के लिए। 2014 में यहां से रणधीर सिंह कापड़ीवास को टिकट मिला, वो चुनाव जीत गए। 2019 में यहां से टिकट दिलवाया सुनील मूसेपुर को rao inderjit singh ने, राव साहब के समर्थक थे वो। कापड़ीवास साहब भी कभी समर्थक रहे rao inderjit singh के भाजपा में रहते हुए भी, लेकिन विधायक बनने के बाद टसल्स हुए तो कापड़ीवास का उन्होंने विरोध किया, कापड़ीवास का टिकट कटा, रणधीर कापड़ीवास ने बीजेपी छोड़ दी, निर्दलीय चुनाव लड़ा और अब वो वापस बीजेपी में है। सुनील मूसेपुर की अगर बात आती है तो पहले कभी वो rao inderjit के कट्टर समर्थक थे, आज वो rao inderjit singh के तो जितने समर्थक हैं वो हैं, लेकिन सुनील मूसेपुर ने भाजपा के आला कमान में भी, आरएसएस में भी अपनी पैठ बनाई है, वो भी टिकट की पूरी दावेदारी में है। कांग्रेस के यहां से विधायक पहले से ही हैं और aarti rao की तैयारी वहां भी नगण्य दिखाई देती है, वहां भी कोई ज्यादा दिखाई नहीं देती। अगर अगली विधानसभा की बात करूं जो मैंने आपको चार बताई, तो तीसरी बात करते हैं आपसे नारनौल। नारनौल विधानसभा सीट haryana की सबसे छोटी विधानसभा सीट है, जहां पर सबसे कम वोट हैं। इस विधानसभा सीट पर यानी कि नारनौल की विधानसभा सीट पर सीताराम यहां से विधायक हैं आजकल, और नारनौल में rao inderjit singh का असर बहुत अच्छा है, ठीक ठाक असर है। यहाँ पर कांग्रेस के पास भी कोई मजबूत चेहरा नहीं है। अगर कांग्रेस के पास कोई मजबूत गुजर नेता आ जाता है तो फिर तो हो सकता है, लेकिन आज के समय में वहाँ पर कांग्रेस की स्थिति आप कुछ ये माने कि नारनौल के अंदर पिछले चुनाव में बहुत पीछे रहा था कैंडिडेट कांग्रेस का, और इस चुनाव में क्योंकि ये शहरी सीट भी है, वहाँ पर मिले जुले वोटर भी हैं और आसान लक्ष्य हो सकता है, इसलिए नारनौल भी उनकी नज़र में रह सकती है, rao inderjit singh की नज़र में, कि आरती को चुनाव अपनी बेटी को वहाँ से लड़वा लें। आप क्षमा करें, मैंने जो आपको बताया वहाँ का, आपको बताया नारनौल के लिए, तो डॉक्टर सीताराम नहीं, वहाँ ओम प्रकाश हैं एमएलए आजकल, और अटेली कनीना सीट से एमएलए हैं डॉक्टर सीताराम, और सीताराम वहाँ से विधायक वो भी दूसरी बार हैं। और इस विधानसभा सीट की आप माने तो यहाँ पर भी कांग्रेस की स्थिति कोई अच्छी नहीं थी। राव साहब का यानी कि rao inderjit singh का यहाँ पर भी अच्छा असर है, और इस लिहाज से नारनौल के बाद जो दूसरी विधानसभा सीट है वो अटेली कनीना हो सकती है, जिस पर rao inderjit singh नजर रख सकते हैं, यानी कि सुरक्षित सीट मानी जा सकती है वो भी aarti rao के लिए।
ये चार विधानसभा सीटें तो वो ही जो प्रथम दृष्टया में हैं। और इसके बाद फिर अगर आप देखें, हालांकि दावा तो वो करते रहे हैं राव अभय सिंह वाली सीट के लिए भी, और दावा उनका कोसली पर भी है, लेकिन लगता ऐसा है कि नारनौल और अटेली कनीना ऐसी विधानसभा सीटें हैं कि जहां पर rao inderjit singh अपनी बेटी के लिए सुरक्षित सीट के रूप में मान सकते हैं। आपको क्या लगता है कि rao inderjit singh अगर उनकी बेटी को पार्टी टिकट देती है तो कौन सी सीट प्राथमिकता रहेगी? क्या बादशाहपुर और रेवाड़ी में ट्राई करेंगे और या फिर नारनौल और अटेली कनीना कोई विधानसभा सीट हो सकती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।